ये वीडियो साइंस क्लास 10 चैप्टर 12 का पार्ट 17 है और अब हम पढ़ने वाले हैं practical application of heating effect of electric current. तो मैंने आपको पहले ही बता दिया heating effect of electric current कैसे पैदा होता है और दूसरा ये भी मैंने बता दिया कि इसका हम लोग आम जिंदगी में बहुत ज़्यादा उपयोग भी करते हैं। The generation of heat in a conductor is an inevitable consequences of electric current. तो जब भी आप इलेक्ट्रिक करंट किसी कंपोनेंट से होके पास होगा, कंडक्टर से होके पास होगा, तो उसमें हीट जनरेट होगा ही होगा। इनएविटेबल कंसिक्वेंस है, मतलब इसको, इससे हम लोग छुटकारा नहीं पा सकते हैं। In many cases it is undesirable as it converts useful electrical energy into heat. बहुत बार ऐसा होता है कि यह अनडिजायरेबल होता है, मतलब कि आपका बहुत सारा एनर्जी क्या होता है, वेस्ट हो जाता है। In electric circuits the unavoidable heating can increase the temperature of the components and their properties. तो आप देख सकते हैं इस हीट, हीटिंग इफेक्ट ऑफ करंट के कारण आपको बहुत प्रॉब्लम हो सकता है और इसी कारण आप देखेंगे कि बहुत सारे आपके अप्लायंसेज हैं, जैसे कि आपका कंप्यूटर है, लैपटॉप है, उसमें फ़ैन लगाया होता है ताकि उसको हमेशा क्या करे, ठंडा कर सके। However heating effect of electric current has many useful application. लेकिन ऐसा नहीं है कि हीटिंग इफेक्ट ऑफ करंट का सिर्फ बैड कंसिक्वेंसेज ही हैं, इसके बहुत सारे यूजफुल एप्लीकेशंस भी हैं जो कि मैंने आपको पहले ही बता दिया है, जैसे कि आयरन हो गया, टोस्टर हो गया, अवन हो गया, इलेक्ट्रिक, इलेक्ट्रिक केटल हो गया, बहुत सारा जगह इसको हम लोग यूज करते हैं। Electric heater are some of the familiar devices based on Joule's heating. और ये जूल्स हीटिंग जो हम लोगों ने बताया है, H is equal to I square R T, R T इस पे यह वर्क करेगा। तो H square H is equal to I square R T कहने का क्या मतलब है? कहने का यह मतलब है कि H is equal to I square R T, मतलब कि ये जो हीटिंग इफेक्ट है वह रेजिस्टेंस के बढ़ने से क्या होगा, बढ़ेगा। टाइम के बढ़ने से क्या हो गया, बढ़ेगा। आई के बढ़ने से क्या होगा, बढ़ेगा। इसका मतलब यदि किसी चीज़ को आपको ज़्यादा हीट करना है तो उसका रेजिस्टेंस क्या करना होगा, ज़्यादा यूज करना होगा। मतलब ज़्यादा रेजिस्टेंस वाले वायर का यदि हम लोग यूज करेंगे तो हीटिंग इफेक्ट क्या होगा, बढ़ेगा। तो हम लोगों ने यह पढ़ लिया है कि नाइक्रोम वायर है उसका रेजिस्टेंस क्या होगा, या फिर बोले रेजिस्टिविटी क्या होता है, ज़्यादा होता है। तो क्या आपने हीटर को कभी खोल के देखा है? अब देखेंगे कि उसके वायर को इस प्रकार से राउंड करके घुमाकर लगाया जाता है। इसका क्या मतलब है कि इसका वायर का लेंथ को बढ़ाएँगे और वायर का लेंथ को बढ़ाएँगे तो रेजिस्टेंस क्या होगा, बढ़ेगा। इस प्रकार से आप देख सकते हैं कि किसी प्रकार से यदि हम लोग रेजिस्टेंस को बढ़ाएँगे तो उसका हीटिंग इफेक्ट क्या होता है, बढ़ता है। The electric heating is also used to produce light. As in an electric bulb, here the filament must retain as much as heat generated as is possible so that it gets very hot and emits lights. It must not melt at such high temperature. तो जैसे फिलामेंट का बात होता है तो फिलामेंट को अच्छा प्रकार से ग्लो करने के लिए आपको करंट का मान ज़्यादा देना होगा और साथ ही इसका जो वायर हम लोग यूज करते हैं उसका रेजिस्टेंस उस प्रकार से रखना पड़ेगा जिससे कि इसमें हीटिंग ज़्यादा हो और जिस कारण से ये क्या करे, ग्लो करे। The filament must retain as much of the heat generated as possible so that it gets very hot and emits light. यह ज़्यादा गर्म हो और जिसके कारण लाइट क्या हो, एमिट हो। ठीक इसी प्रकार जो हम लोग, अ, ठंडे के दिनों में हीटर यूज करते हैं, आप देखें कि यह लाल हो जाता है। तो लाल होने का क्या मतलब है, यह ज़्यादा हीट को वहाँ रेडिएट करता है। कहने का मतलब यह है कि आपको वहाँ पर उस प्रकार के मेटल का उपयोग करना होगा या फिर बोले तो अलॉय का भी आप उपयोग कर सकते हैं जो कि उतने टेम्परेचर को क्या करे, झेल सके। तो आप देख सकते हैं स्ट्रॉन्ग मेटल का बल्ब में यूज किया जाता है, जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, टंगस्टन, जिसको फिलामेंट बनाने के लिए यूज किया जाता है। यहाँ भी प्रश्न पूछा जाता है कई बार। जिसका मेल्टिंग पॉइंट क्या होता है, बहुत ज़्यादा होता है, जिस कारण से वह मेल्ट जल्दी नहीं होता है और आपका बल्ब सही प्रकार से काम करता है। The filament should be thermally isolated as much as possible using ins-, uh, insulation support etc. The bulb are usually filled with chemically inactive nitrogen and argon gases to prolong the life of filament. तो इसी के साथ आप देखेंगे कि ये जो फिलामेंट बल्ब के अंदर लगाया जाता है उसको आइसोलेटेड होना चाहिए ताकि वो अच्छा प्रकार से फंक्शन कर सके। इसी कारण से आप देखेंगे उसमें नाइट्रोजन या फिर आर्गन गैस भरा जाता है गैस, अ, इस बल्ब में, ताकि इसको क्या किया जाए, आइसोलेटेड रखा जा सके। Most of the power consumed by the filament appears as heat but a small part of it is in the form of light radiated. तो बहुत सारा आप देखेंगे कि ये हीट के रूप में एनर्जी जो है सो एब्जॉर्ब हो जाता है और कुछ पार्ट क्या होता है आपका लाइट एनर्जी के रूप में एमिट होता है, जिसका प्रयोग हम लोग करते हैं। तो आपने अपने घरों में फ्यूज को तो जरूर देखा होगा। तो जूल्स हीटिंग का एक बहुत अच्छा एप्लीकेशन है फ्यूज के रूप में, जो कि हम लोग अपने घरों में करते हैं। तो इस फ्यूज का उपयोग करने से क्या फायदा है, तो ये हमारे सर्किट्स में लगाया जाएगा, जिससे कि हमारा सर्किट तो क्या होगा, प्रोटेक्ट होगा, और साथ ही हमारे अप्लायंसेस भी क्या होंगे, अ, उड़ने से बच जाएँगे, या फिर बोलें कि वो सुरक्षित रहेंगे। The fuse is placed in series. तो मैंने आपको बताया था कि फ्यूज़ को कैसे लगाया जाता है सीरीज में, और यही फ़ायदा होता है सीरीज का यहाँ पर कि यदि फ्यूज़ को सीरीज में लगाया जाएगा तो सबसे पहले यदि हाई वोल्टेज आता है, हाई करंट वहाँ से फ्लो होता है, तो आपका फ्यूज़ क्या हो जाएगा, उड़ जाएगा, जिससे कि आपके डिवाइस की क्या हो सकेगी, सुरक्षा हो सकेगी। मान लीजिए इस प्रकार से आपने फ्यूज़ लगा दिया यहाँ पर और आपका यहाँ पर डिवाइस लगा हुआ है, तो मान लीजिए कि ये जो फ्यूज़ है वह 1 एम्पियर का करंट को ही बर्दाश्त कर सकता है। तो यदि ये यहाँ 2 एम्पियर का करंट फ्लो होगा तो ये फ्यूज़ क्या हो जाएगा, जल जाएगा। तो ये जो 2 एम्पियर का करंट है वह आगे की ओर फ्लो नहीं हो पाएगा और आपका डिवाइस क्या हो जाएगा, सुरक्षित रहेगा। इस प्रकार से फ्यूज़ का हम लोग उपयोग करते हैं। लेकिन फ्यूज़ का भी जो उपयोग किया जाता है वह बड़ा सोच समझ के कैलकुलेशन के आधार पर ही किया जाता है।
It consist of a piece of wire made of made of a metal or an alloy of appropriate melting point, for example aluminium, copper, iron, lead का यहाँ पर हम लोग उपयोग करते हैं। तो ये भी प्रश्न हो सकता है कि फ्यूज़ में किस प्रकार के वायर का उपयोग करते हैं, फ्यूज़ को कैसे हम लोग कनेक्ट करते हैं। तो बहुत सारे प्रश्न यहाँ से भी पूछे जा सकते हैं और आप उसका आंसर आसानी से कर सकते हैं। If a current larger than specific value flows through through the circuit, the temperature of the the temperature of the fuse wire increases, this melts the fuse wire and breaks the circuit. तो जैसे मैंने बताया यदि ज़्यादा वहाँ पर करंट फ्लो होना शुरू करेगा तो फ्यूज़ वायर क्या हो जाएगा, गल जाएगा, जल जाएगा, जिससे कि आगे की ओर करंट नहीं जाएगा और आप, आपके जो डिवाइसेज हैं, अप्लायंसेज हैं, उनके क्या हो जाएगी, सुरक्षा हो सकेगी। The fuse wire is usually encased in a cartridge of porcelain और सिमिलर मटेरियल विथ मेटल एंड्स। तो आप घर में भी देख सकते हैं फ्यूज़ को, तो आपको ज़्यादा समझ में आ जाएगा। The fuse used for domestic purposes are rated, इनका रेट क्या है, 1 ampere, 2 ampere, 3 ampere, 5 ampere, 10 ampere, इस प्रकार से उनका रेटिंग होता है। रेटिंग कहने का मतलब कि इससे ज़्यादा यदि करंट फ्लो होगा तो वो क्या हो जाएगा, गल जाएगा। For an electric iron which consumes 1 kilowatt electrical power when operated at 220 volt, a current इतना पास होता है उससे, that is 4.54 ampere will flow in the circuit. In this case 5 ampere fuse must be used. तो यहाँ देख सकते हैं इस फ्यूज से बहुत सारे इंपॉर्टेंट प्रश्न आते हैं। तो यहाँ पर एक प्रश्न दिया गया है कि मान लीजिए आप एक इलेक्ट्रिक आयरन का यूज करते हैं और उसका पावर हो जाता है आपका 1 किलो वाट। 1 किलो वाट कहने का मतलब है 1000 वाट का आपका क्या है, एक इलेक्ट्रिक आयरन है। इलेक्ट्रिक आयरन का पावर क्या है, पावर है 1 किलो वाट। इसका मतलब होता है 1000 वाट। 1000 वाट का यह इलेक्ट्रिक आयरन है, पहला चीज। दूसरा, इसका वोल्ट क्या है आपका, 220 वोल्ट पे यह काम करता है। तो यहाँ पर से करंट का मान आपको निकालना है, current is equal to question. कहने का मतलब है कि मान लीजिए आप इससे एक या फिर इसी में एक फ्यूज को लगाना चाहते हैं, तो किस रेटिंग का फ्यूज को यहाँ पर लगाएँगे। तो फ्यूज किस रेटिंग का लगाएँगे उसके लिए पहले आपको क्या निकालना पड़ेगा, करंट का मान निकालना पड़ेगा। तो करंट का मान निकालने के लिए हम लोग फॉर्मूला का यूज कर सकते हैं। P is equal to क्या होता है बताइए, V I. P is equal to होता है वी आई, और यहाँ से आई निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, P बटा आई वी। तो P आपका क्या हो गया 1000 वाट और V क्या हो गया आपका 220 वोल्ट, और इसका मान निकालेंगे तो 4.54 एम्पियर आ गया। मतलब कि इस आयरन को 4.54 एम्पियर करंट की आवश्यकता है। तो मान लीजिए यदि आप 1 एम्पियर का यहाँ पर फ्यूज़ लगा देते हैं, तब तो ये 4.54 एम्पियर इसको चाहिए, तब तो उतना करंट इसको फ्लो ही नहीं हो पाएगा, तो आपका अप्लायंस काम ही नहीं करेगा। और यदि आप 10 एम्पियर का यहाँ पर फ्यूज़ सामने में लगा देते हैं तो यदि ये 10 एम्पियर इस करंट को, यदि मान लीजिए कभी वोल्टेज फ्लक्चुएशन हुआ और बहुत हाई वोल्टेज के कारण बहुत ज़्यादा करंट का सप्लाई आपके सर्किट में होना शुरू हो गया और 10 एम्पियर के करंट को यहाँ आयरन में भेज दिया तो आपका आयरन क्या हो जाएगा, जल जाएगा। तो इसीलिए हम लोग इसको अच्छा से कैलकुलेट करने के बाद इस फ्यूज का उपयोग करते हैं। तो आप देख सकते हैं कि यदि 4.54 एम्पियर करंट वह आयरन खींचता है तो उसके लिए कितना एम्पियर का हम लोगों को फ्यूज लगाना पड़ेगा, तो आंसर है 5 एम्पियर। लगभग उसी प्रकार का फ्यूज हम लोग को यूज करना पड़ेगा जिससे कि हमारा अप्लायंसेस सही से काम कर सके और हाई वोल्टेज में वो उड़े भी ना। तो नेक्स्ट के वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं पावर के बारे में, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न उससे भी आता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।